खबर मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले के खैरलांजी तहसील अंतर्गत मानेगांव से। जंगली जानवरों से हो रहा किसानों को नुकसान, कौन है जिम्मेदार? ज्ञात हो कि ग्राम मानेगांव पंचायत कुमली, जो कि खैरलांजी तहसील के अंतर्गत आता है और लगभग 15 किलोमीटर की दूरी पर यहां पर हम लोग निरीक्षण करने के लिए गए तो हमें यह पता चला कि कुछ किसानों से हमारी बातचीत हुई और किसानों के द्वारा हमें बताया गया कि रात में 9 से 10 बजे के दरमियान जंगली सूअर और हिरण आते हैं और हमारी फसल का नुकसान करते हैं, तो फिर उस फसल की भरपाई कैसे होगी? हमने यह पूछा कि किसी डिपार्टमेंट से, फॉरेस्ट विभाग से कोई बातचीत हुई, तो किसानों ने यह कहा कि हमारी अभी बातचीत गांव वालों से हुई है और हम आवेदन देने वाले हैं। और भी क्या कहा, देखिए इस रिपोर्ट में दुर्गा प्रसाद बर्वे की ground report।
Supreme power news में सभी दर्शकों का स्वागत है। हम पहुंचे हैं मानेगांव में, जो खैरलांजी क्षेत्र के पास है। जो खैरलांजी क्षेत्र 15 किलोमीटर दूर का एरिया आता है मानेगांव। और ये पहाड़ी का जो आप इलाका देख रहे हैं, पहाड़ी है, और इसी के पास यहाँ पर खेती होती है। तो खेती में किसानों को काफ़ी नुकसान सहना पड़ रहा है, क्योंकि ये जंगली एरिया भी आता है। इस जंगली एरिया में यहाँ पर जानवर भी आते हैं। जैसे भी धान लगी है, देखो ये धान का नज़ारा मैं दिखा रहा हूँ आपको। यहाँ धान लगी है और यहाँ काफ़ी नुकसान भी हुआ है किसानों का। तो कुछ किसान साथी हमारे साथ में है, हम उनसे जानकारी ले लेते हैं। सबसे पहले आप अपना नाम बता दीजिए।
परमानंद नगपुरे,
परमानंद नगपुर जी, आप कहाँ के रहने वाले हैं?
मानेगांव के।
जी, अभी क्या तकलीफ हो रही है? आपने ये खेती कब लगाई थी?
साहब ये 6 फरवरी को धान लग चुका है, धान निसा गया है, सुअर बहुत से आ रही है। लगभग 5-6 दिन हो गया, अक्सर आ रही है 8 से 9-10 बजे के बीच में।
क्या वजह हो सकती है जो अभी सुअर यहाँ पे आ रही है, इसके पहले नहीं आई थी?
नहीं
न, वजह क्या है? आप किसान आदमी, आपको तो पता चलना चाहिए।
सर, अब ये धान निसा गया है, उसको खाने के लिए आती है वो।
आपने अभी कितनी जगह है आपकी यहाँ पे जो अपने खेती लगाए?
1 हेक्टेयर जमीन है लगभग, 1 हेक्टेयर से ज़्यादा है, पर 1 हेक्टेयर में पड़ा है। अक्सर आ रही है जानवर। अभी आप अभी आया और देखे भी
हाँ, मैंने तो जो अपना निरीक्षण करना था वो तो देख लिया, तो इसलिए तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि अभी आपने ये शिकायत किसी को की है कि मेरी खेती में नुकसान हो रहा है?
नहीं, आज तक किसी को नहीं बताया, जनता को गांव में बताया।
तो एक हेक्टर में मतलब कितनी, मतलब लोग यहाँ पे, हाँ लोग एकड़ से जानते हैं ना, हेक्टर मतलब बहुत कम लोग जानते हैं।
लगभग 2.5 एकड़, हाँ 2.5 एकड़, लगभग 2.5 पौने 3 एकड़ जमीन है।
अभी आपका क्या कहना है, अभी क्या क्या मांग है आपकी, क्या बोलना चाहते हैं?
अब वो शासन बताए क्या करना है किसान के लिए।
नहीं तो आप भी तो आवाज़ उठाएंगे जब पता चलेगा ना।
हाँ, आवाज उठाएंगे सब।
आप तो मैंने जो अपनी नज़र से देखा है तो मैं तो बोल रहा हूँ कि नुकसान हुआ है आपका, ठीक है।
हाँ, इसकी भरपाई की जाए।
आप इसकी आवाज़ कहाँ तक जाना चाहिए, आपने किसको आवेदन दिए, किससे बात की है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से, वन विभाग, किससे किससे चर्चा हुई आपकी?
नहीं, आज तक आवेदन तो लगाया नहीं है, बस ऐसी चल रही थी हमारे गांव गांव में, किसी से बोले वाले नहीं है। उनकी तैयारी थी कि अब फॉरेस्ट वाले को बताया जाए आवेदन लगाने के लिए।
ओके, तो अभी आगे की रणनीति क्या है, मतलब आगे क्या क्या हो सकता है? जैसे यहाँ पे वो थोड़ा सा फूल आ गया है।
अभी एक महीना समय है साहब इसको, और एक महीने में क्या होगा, और आप अभी देख रहे हो जगह में क्या हुआ है, तो और क्या होगा।
मतलब एक महीने में क्या हो सकता है, आपको क्या लगता है?
हाँ हाँ, पूरी पूरी नाश हो जाएगी फसल।
क्या लगता है? तो इसके क्या लगा आपको? 3 साल का अनुभव बताइए हमें।
धान मस्त होता था अभी तक, पर इस बार पूरा बर्बाद हो गया है। अभी ये बहुत जानवर घूम रहा है इसमें।
मतलब तो जानवर कौन से आते हैं अपने से, कौन से जानवर को देखें?
सुअर, सुअर जंगली काला वाला जानवर सुअर बोलते हैं इसको। हिरण भी आती है,
ओके, तो ये कितने का झुंड रहता है, कैसा ये पहाड़ी इलाका भी है?
लगभग सुअर ना 20, 22 से 25 के बीच में आती है, 8 से 9, 10 बजे के बीच में आ जाती है।
और ये ओके, तो फिर ये मतलब खेत में कब तक रहती है?
बहुत घूमती है और फिर भगाओ तो भग जाती है।
मतलब आप देखो, ये किसान आदमी है, काफ़ी उदास भी है। इनकी यहाँ पर अभी कितने 2.5 एकड़ जगह बोले आपने, 2.5, हाँ, इन्होंने यहाँ पे खेती की है।
2.5 से 2.75 एकड़ के बीच में है।
मैं आपको दिखाना चाहूँगा, अब तो हम लाइव दिखाएंगे आपको। ये मैंने यहाँ पे निरीक्षण किया था, निरीक्षण में ये काफ़ी बड़ा खेत है, मैं पूरा घूमा हूँ यहाँ पे, हम वीडियो आपको दिखाएंगे। काफ़ी नुकसान भी हुआ है, कुछ कुछ जगह अच्छा है पर काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है। और अभी ये तो सिर्फ शुरुआत हुई है, अभी तो एक महीना और। आप भी कुछ अपनी मांग रख रहे थे यहाँ पे, आप भी किसान आदमी हैं।
मैं दिखाना ही चाह रहा था
जी जी।
कि यहाँ पर ये देखिए, ये देखिए तार की बाउंड्री की गई है बाकायदा, ताकि सुअरों से फसलों की रक्षा हो सके। बट ऐसा नहीं हो पा रहा है, इनसे कुछ नहीं हो पा रहा है। तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से मेरा ये रिक्वेस्ट है कि 1972 के अधिनियम के अनुसार जितने जानवर अपने सुरक्षित करने के लिए जो अधिनियम बनाए गए हैं भाई, उन्हीं में से एक जानवर ऐसे है जैसे हिरण हो गया, सुअर हो गया, वो हमारी फसलों की नुकसान कर रहे हैं। तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से मेरी रिक्वेस्ट है कि भाई आप ग्रामीण को सलाह दे कि हम इनसे कैसे बचे, हमारी फसल कैसे सुरक्षित हो। ये मेरी रिक्वेस्ट है ताकि किसान भी नुकसान से बच जाए और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को भी तकलीफ ना हो। बट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट इस बात की ओर कोई ध्यान नहीं दे रहा है। दूसरी बात मैं जो बोलना चाह रहा था, अभी हमारे सफ़ेद जानवर पे भी रोग आ गया जिसको लंपी बीमारी बोलते हैं। तो लंपी बीमारी के लिए वेटनरी डिपार्टमेंट का ये काम था कि वो गांव-गांव जाए या 2 गांव 4 गांव मिला करके वो एक ऐसा कैंप लगाए ताकि भी जानवरों की हम बीमारी को जान सके और किसानों को उनसे जागरूक कर सके। पर अभी तक स्वास्थ्य मतलब वेटनरी विभाग अभी तक किसी भी गांव में आया नहीं है और ना ही उसने जानवरों की कोई देखरेख की है। दूसरा वही पॉइंट जो अभी फसलों का आया है, तो DFO की ये जिम्मेदारी है कि वो इस मैटर पे अपने किसान लोगों को जागरूक कर सके कि हम अपने फसलों को कैसे बचा सके। जिसमें हिरण हो गया, सुअर हो गया, दो जानवर इसमें मेन मतलब किसानों को ऐसा कहना है। तो मैं यही कहना चाहूँगा दोनों डिपार्टमेंट से, एक स्वास्थ्य डिपार्टमेंट मतलब वेटनरी विभाग और दूसरा वन्य प्राणी अधिनियम विभाग के हिसाब से मैं कहना चाहूँगा कि आप दोनों डिपार्टमेंट आए और ग्रामीण लोगों की समस्याओं को सुने और उनकी समस्याएं हल करें।
समस्या यहाँ पर आ रही है किसानों को, जो इनका नुकसान हो रहा है, ये उसी के तौर पर बात कर रहे हैं कि हमारा नुकसान हो रहा है, प्रशासन ध्यान नहीं दे रहा है, ये उनकी बात है। तो आप मतलब प्रशासन से क्या मांग करना चाहते हैं, ये थोड़ा सा क्लियर हो जाए एक बार तो थोड़ा सा क्लियर भी होना चाहिए ना कि आप मांग क्या है आपकी।
तो इसको तो कुछ न कुछ किया जाए, ये तो भरपाई किया जाए, नहीं तो उसकी मांग किया जाए कि जानवरों को रोका जाए।
तो आप अपने अभी ये इसके लिए जैसे जानवर आते हैं रात को, तो आप करंट वगैरह का यूज़ करते हैं?
हाँ, नहीं नहीं नहीं, सिर्फ जाली लगी है तार वाली,
ये किस लिए लगाया जाता है?
ये जानवर रुक जाए, फिर भी जानवर नहीं संभल रहा है। ये लगा है तार, कच्चा तार लगा है, उसमें भी जानवर नहीं संभल रहा है।
जी, तो ये यहाँ पे किसानों की समस्या थी और ये जाली का भी नज़ारा आपको दिखा रहे हैं यहाँ पे।
ये देखो, ये देखो हमने जाली लगाया है।
तो इनका कहना है कि जो यहाँ पे हम खेती कर रहे हैं तो हमें नुकसान नहीं का काफ़ी नुकसान हो रहा है। तो ये यहाँ की कंडीशन है और शासन प्रशासन ने भी इस ओर ध्यान देना चाहिए। कैमरामैन विशाल के साथ SUPREME POWER न्यूज़ के लिए दुर्गा प्रसाद बर्वे, खैरलांजी।